और ब्रेक के बाद अपना प्रदेश उत्तराखंड की ओर रुख करेंगे। जल्द ही उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में कोस्टगार्ड भर्ती सेंटर खोला जाएगा। ये कोस्टगार्ड का 5वां भर्ती सेंटर होगा। 28 जून को राज्य के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत और कोस्टगार्ड के महानिदेशक राजेंद्र सिंह इस भर्ती सेंटर का शिलान्यास करेंगे। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत से मुख्यमंत्री आवास में डीजी कोस्टगार्ड राजेंद्र सिंह ने मुलाकात कर इस संबंध में उत्तराखंड में कोस्टगार्ड भर्ती केंद्र खोलने के लिए भारत सरकार का अनुमति पत्र मुख्यमंत्री को सौंपा। ये भर्ती सेंटर कुआंवाला देहरादून में बनाया जाएगा, जिसकी जानकारी देते हुए मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने कहा कि उत्तराखंड में कोस्टगार्ड भर्ती सेंटर खुलने से उत्तराखंड के युवाओं को कोस्टगार्ड में रोजगार के अच्छे अवसर मिलेंगे। उत्तराखंड आपदा की दृष्टि से संवेदनशील राज्य है। कोस्टगार्ड एसडीआरएफ को आपदा से राहत बचाव के तरीकों को भी बताएगा। इसके अलावा युवाओं को भी कोस्टगार्ड द्वारा आपदा से राहत बचाव कार्य का प्रशिक्षण दिया जाएगा।
देखिए, आज से 1.5 साल पहले यहाँ पर एक प्रोग्राम हम लोगों ने किया था रेबार नाम से, जिसमें हमारे उत्तराखंड के जो विशेष जगहों पर जो हमारे बड़े ऑफिसर्स हमारे हैं और विविध क्षेत्रों में जो लोग काम कर रहे हैं उनको यहाँ पर आमंत्रित किया गया था। और आज की जो भेंट है, मुलाकात है या उनकी सौगात है उत्तराखंड को, ये कहें कि वो रविवार का ही आफ्टर इफेक्ट है कि आज कोस्ट गार्ड का रिक्रूटिंग सेंटर और देश का 5वां सेंटर ये देहरादून के लिए बाकायदा उसकी जो भी औपचारिकताएं हैं वही पूरी नहीं हुई, बल्कि 17 करोड़ रुपया भी उन्होंने भूमि का उन्होंने हमको पेमेंट किया है और 25 करोड़ रुपया भवन के लिए स्वीकृत हुआ है।
उत्तराखंड विधानसभा विशेष सत्र 24 और 25 जून को विधानसभा में आयोजित किया जाएगा। सत्र के दौरान विकास कार्यों को सदन में रखा जाएगा। सत्र के पहले दिन सदन में शोक प्रस्ताव लाया जाएगा, जिस पर सदन के सभी सदस्य अपनी श्रद्धांजलि प्रकाश पंत को देंगे।
जी,
वहीं सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने भी सत्र को शांतिपूर्ण तरीके से चलाने के लिए विपक्ष से अनुरोध किया है।
लोग उस पर अध्ययन कर रहे हैं और उस पर विशेषज्ञों की जो राय रहेगी उसके मुताबिक।
2 दिवसीय विधानसभा सत्र को लेकर पुलिस प्रशासन ने भी पूरी तरीके से कमर कस ली है। एसपी सिटी श्वेता चौबे ने बताया कि कोई भी संदिग्ध व्यक्ति विधानसभा के आसपास दिखाई दिया तो उस पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
झगड़ा खत्म हो गया।
PM modi के केदारनाथ में बनी ध्यान गुफा में मेडिटेशन करने के बाद से श्रद्धालुओं में काफी इजाफा हो रहा है। आलम यह है कि मौजूदा समय में आने वाले 2 महीने तक ध्यान गुफा ऑनलाइन बुक कर ली गई है, जिसे देखते हुए पर्यटन विभाग ने एक और ध्यान गुफा बनाने का फैसला लिया है, ताकि बाबा के धाम में ध्यान लगाने वाले ज्यादा से ज्यादा यात्रियों को इसका लाभ मिल सके।
लक्सर क्षेत्र के पत्थरी थाना की आज बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने नारेबाजी की और रोड जाम कर दिया। पुलिस पर आरोपियों को गिरफ्तार न करने का आरोप लगाया गया है। लगभग 2 सप्ताह पहले बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने पत्थरी थाने का घेराव किया था, जिसमें पत्थरी थाना पुलिस ने बजरंग दल के कार्यकर्ताओं को 1 सप्ताह के अंदर उचित कार्यवाही का आश्वासन दिया था, लेकिन 2 सप्ताह बीतने पर भी पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। दरअसल मामला पत्थरी थाना क्षेत्र के एक गाँव का है, जिसमें एक अन्य समुदाय के लोगों ने हिंदुस्तान मुर्दाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए थे, जिसमें पत्थरी थाने में मुकदमा दर्ज कर लिया गया था, लेकिन 3.5 माह बीतने के बाद भी आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं की गई, जिसके बाद थाने का अब घेराव किया गया। ये तस्वीर भी आप देख सकते हैं, लक्सर की तस्वीर है उत्तराखंड के, जहां थाने का घेराव किया गया। बीजेपी की प्रदेश कार्य समिति की 2 दिवसीय बैठक परमार्थ निकेतन में योग हॉल परिसर में हुई। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत कार्यकारिणी ने बैठक का शुभारंभ किया। बैठक में आने वाले पंचायत चुनाव को लेकर चर्चा की गई। कार्य समिति की बैठक में संगठन पदाधिकारियों सहित 500 सांसद, प्रदेश के मंत्री और विधायकों ने शिरकत की। कार्य समिति की बैठक जिस सभागार में आयोजित की गई है उसे स्वर्गीय प्रकाश पंत को समर्पित किया गया है। और उत्तराखंड की खबरों में फिलहाल इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Jantantra TV. नमस्कार।